भारत और रूस के बीच पिछले छह दशकों से करीबी रणनीतिक रिश्ते रहे हैं, लेकिन अब इन रिश्तों पर मुश्किलों के बादल मंडराने लगे हैं। भारत की एजेंसियाँ और सुरक्षा विशेषज्ञ इस बात से हैरान हैं कि अब रूस भारत के दुश्मन पाकिस्तान के करीब होता जा रहा है। हालाँकि पिछले दिनों रूस ने कहा था कि भारत और मॉस्को के रिश्तों पर किसी भी तरह से कोई असर पड़ने वाला नहीं है। रूस की तरफ से कहा गया था कि उसके रिश्ते दोनों ही एशियाई देशों से किसी भी तरह के बंधन से पूरी तरह से मुक्त हैं। भारत में रूस के उप-राजदूत रोमन बाबूशकिन ने कहा है कि उनका देश किसी भी तरह की संवेदनशीलता का सम्मान करता है, लेकिन साथ ही पाकिस्तान के साथ रिश्तों को किसी भी बंधन से परे होकर देखता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ रूस का द्विपक्षीय व्यापार है और एक आर्थिक एजेंडा भी है। रूस इस रिश्ते को आगे बढ़ा रहा है और वो इस बात को बड़ी तवज्जो देता है कि पाकिस्तान शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के तहत आने वाला एक अहम देश है। रूस और पाकिस्तान के बीच इस साल जुलाई में 1100 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन के निर्माण का काम शुरू हुआ था। इस पाइपलाइन की वजह से पाकिस्तान को और ज्यादा नेचुरल गैस मिल सकेगी। पाकिस्तान के पीएम imran khan के पेट्रोलियम मामलों के सलाहकार नदीम बाबर ने एक इंटरव्यू में बताया था कि इस प्रोजेक्ट में जहाँ उनके देश की हिस्सेदारी चौवन प्रतिशत से चौहत्तर प्रतिशत तक होगी, तो बाकी शेयर रूस के होंगे। कुछ दिन पहले रूस के उपराजदूत भारत में मीडिया से मुखातिब थे तो उन्होंने कहा था कि रूस पाकिस्तान समेत दुनिया के बाकी देशों के साथ आपसी सहयोग को बढ़ाता है, तो वो हर अहम सिद्धांत को मानता है। पिछले महीने पाकिस्तान और रूस के बीच पांचवी joint military exercise हुई थी। फ्रेंडशिप 2020 नाम से आयोजित इस एक्सरसाइज में दोनों तरफ से 150 सैनिक शामिल हुए थे। साल 2016 से इस ड्रिल को हर साल आयोजित किया जा रहा है। military exercise के समय पाकिस्तान के कॉम्बैट ट्रेनिंग डिपार्टमेंट के मुखिया मेजर जनरल नैयर नसर ने कहा था कि दोनों देश आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में एक साथ हैं और सैनिकों के बीच रिश्तों को मजबूत करने के मकसद से इस एक्सरसाइज का आयोजन जरूरी है। ऐसे समय में जब भारत और चीन के बीच line of actual control पर टकराव जारी है, तो रूस और पाकिस्तान के बीच बढ़ती करीबियाँ विशेषज्ञों को परेशान कर रही हैं। उनका मानना है कि पाकिस्तान और रूस के बीच संबंध भारत और रूस की तरह नहीं हो सकते, लेकिन फिर भी इन्हें लेकर चिंता करना लाजमी है। पाकिस्तान और रूस के बीच एक समान कड़ी है और वो है चीन। चीन चाहता है कि रूस बड़े पैमाने पर चीन के बॉर्डर रोड इनिशिएटिव और सीपीईसी प्रोजेक्ट्स में निवेश करे। अगर ऐसा होता है तो फिर ये भारत के लिए बड़ा झटका साबित हो सकता है। पाकिस्तान हमेशा से ही भारत को सीपीईसी प्रोजेक्ट्स के लिए खतरा करार देता आया है। इस खबर पर अपनी राय जरूर बताएँ। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें TV9 Bharatvarsh.
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।